हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं एक्सरसाइज 10.3 का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट देखते हैं क्या है। Can a polyhedron have four its faces. उसने क्या कहा है, क्या हम थ्री फर्स्ट पार्ट के अंदर क्या हम थ्री ट्रायंगल से एक पॉलीहेड्रन ड्रॉ कर सकते हैं, या फिर फोर ट्रायंगल से हम पॉलीहेड्रन बना सकते हैं, या फिर थर्ड पार्ट में पूछा है a square and four triangles, क्या एक स्क्वायर और फोर ट्रायंगल्स को मिला के हम पॉलीहेड्रन ड्रॉ कर सकते हैं। तो इसके लिए हमने क्या देखना है कि पॉलीहेड्रन होता क्या है। कोई भी हम पॉलीहेड्रन बनाते हैं तो वो फेसेस से मिलके ही बना हुआ होता है, ठीक है। तो अब यहाँ पे बात करते हैं हम पॉलीहेड्रन होता क्या है। एक बार यहाँ पे जस्ट पीछे चलेंगे तो यहाँ पे हमें पॉलीहेड्रन शेप्स गिवन है। पॉलीहेड्रन्स क्या होती हैं, एक स्ट्रेट लाइन से एक फिगर फॉर्म होना, made up of straight lines. जो स्ट्रेट लाइन से फिगर्स फॉर्म होते हैं उनको हम पॉलीहेड्रन बोलते हैं। अब देखो यहाँ पे हमें एग्जांपल गिवन है, these are polyhedrons. अब इनके अंदर देखो सारी की सारी क्या है, स्ट्रेट लाइंस हैं, स्ट्रेट लाइन से मिलके बने हुए हैं। ये भी एक स्ट्रेट लाइन है, ये भी स्ट्रेट लाइन, ये भी स्ट्रेट लाइन, ये ऊपर भी, ये सब क्या है, स्ट्रेट लाइंस। अब यहाँ पे क्या है, ये पॉलीहेड्रन के एग्जाम्पल नहीं है, क्योंकि देखो ये सर्कल है, कर्व्ड पाथ है, इसके अंदर ये स्ट्रेट लाइन ये तो है बट ये स्ट्रेट लाइन नहीं है, तो ये पॉलीहेड्रन के अंदर काउंट नहीं होगा। अब ऐसे सिलेंडर है, सिलेंडर की जो ये जो लेंथ है ये तो हमारी स्ट्रेट लाइन है, बट ऊपर और नीचे क्या होगा, हमारी कर्व्ड सरफेस हो गया, तो इसको भी हम पॉलीहेड्रन के अंदर काउंट नहीं करेंगे। I hope आपको पॉलीहेड्रन के बारे में अच्छे से पता चल गया है कि पॉलीहेड्रन है क्या चीज। तो अब बात करते हैं यहाँ पे उसने फर्स्ट पार्ट के अंदर क्या कहा है, क्या थ्री ट्रायंगल से हमारा पॉलीहेड्रन बन सकता है? तो हमारा आंसर होगा इसका नो। क्यों नहीं बन सकता, अभी देखते हैं। अब देखो यहाँ पे हमारे पास एक पॉलीहेड्रन है, ये ट्रायंगल से बना हुआ, तो यहाँ पे हमें देखना है कितनी ट्रायंगल्स यूज हुई हैं। एक तो ये सामने वाली, एक ये दूसरी वाली, एक जस्ट इसके पीछे जो डॉटेड फॉर्म में दिख रही है इस फ्रंट के बिल्कुल पीछे तीन, और एक ये इसके बिल्कुल अपोजिट ये। तो यहाँ पे कितनी ट्रायंगल्स यूज हुई है हमारी, फोर ट्रायंगल्स। तो मिनिमम फोर ट्रायंगल्स तो हमें रिक्वायर्ड होती हैं एक पॉलीहेड्रन बनाने के लिए। ओनली थ्री ट्रायंगल से हमारा पॉलीहेड्रन नहीं बन सकता। दोबारा देखते हैं, एक तो ये वाली होगी हमारी ट्रायंगल, ठीक है, दूसरी ट्रायंगल क्या होगी, ये वाली ट्रायंगल्स होगी, ये बन गई। तीसरी ट्रायंगल क्या होगी, ये पीछे की तरफ ये दिख रही है हमें, ये डॉटेड लाइन से। फोर्थ ट्रायंगल होगी हमारी ये वाइट वाली, ठीक है। तो फोर ट्रायंगल से हमारा पॉलीहेड्रन बना हुआ है, तो हमारा फर्स्ट पार्ट का आंसर क्या हो जाएगा, थ्री ट्रायंगल से हमारा पॉलीहेड्रन ड्रॉ नहीं हो सकता, तो इसका आंसर आ गया नो। I hope आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट गिवन है हमें फोर ट्रायंगल से, हाँ अभी अभी देखा है हमने फोर ट्रायंगल से तो हमारा पॉलीहेड्रन बना हुआ है, तो फोर ट्रायंगल से हमारा पॉलीहेड्रन एक ड्रॉ हो सकता है। नेक्स्ट बात करते हैं a square and four triangles. एक स्क्वायर हो और उसके साथ हमारी चार ट्रायंगल्स हो, तो उनसे हमारा पॉलीहेड्रन बन सकता है, बिल्कुल बन सकता है। कैसे? अब जैसे ये हमारा फिगर था, ये वाला फिगर, इसको मैं स्क्वायर के ऊपर पुट कर दूं, मींस इसके नीचे क्या कर दूं, ड्रॉ, एक स्क्वायर ड्रॉ कर दूं इस तरीके से, तो हमारा क्या हो जाएगा, ये भी हमारा क्या हो जाएगा, एक पॉलीहेड्रन हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे फोर ट्रायंगल्स यूज हो गए और एक स्क्वायर फिगर यूज हो गया। तो स्क्वायर से और फोर ट्रायंगल से भी हमारा पॉलीहेड्रन बन सकता है। ठीक है, I hope ये भी आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। तीनों के तीनों पार्ट, थ्री ट्रायंगल से हमारा नहीं बनेगा, फोर से और स्क्वायर और ट्रायंगल से हमारा क्या बन सकता है, एक पॉलीहेड्रन ड्रॉ हो सकता है। I hope ये पार्ट आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट देखते हैं सेकंड इसका क्वेश्चन क्या है। Is it possible to have a polyhedron with any given number of faces? क्या हम कितने भी नंबर ऑफ फेसेस से हमारा क्या कर सकते हैं, पॉलीहेड्रन ड्रॉ कर सकते हैं। अभी अभी आपने फर्स्ट क्वेश्चन के अंदर देखा कि थ्री फेसेस से तो हम बना ही नहीं सकते, या तो हमारे पास क्या होने चाहिए, मिनिमम फोर फेस होने चाहिए या फोर फेस से ज़्यादा होने चाहिए। तो यहाँ पे हमारा आंसर क्या आ जाएगा सेकंड वाले पार्ट में कि नंबर ऑफ, पहले तो आंसर हो जाएगा कि नो, कि कितने भी नंबर ऑफ फेसेस से हम ड्रॉ नहीं कर सकते हैं। If number of faces are greater than equal to four, इसको लिखेंगे कैसे वो देख लेते हैं एक बार। क्वेश्चन नंबर टू के आंसर में क्या लिखेंगे, if number of faces, number of faces greater than equal to four, अगर फोर से ज़्यादा है या फोर ही है हमारे number of faces, then polyhedron is possible, polyhedron is possible. ठीक है, अभी अभी हमने देखा था कि थ्री फेसेस से हमारा पॉलीहेड्रन नहीं बनता है, तो फोर फेस चाहिए या फोर से ज़्यादा फेसेस चाहिए, तभी हम क्या कर सकते हैं, अपना एक पॉलीहेड्रन ड्रॉ कर सकते हैं। I hope आपको सेकंड पार्ट भी, सेकंड क्वेश्चन भी अच्छे से क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट देखते हैं अपना थर्ड वाला पार्ट, थर्ड क्वेश्चन इसका। क्वेश्चन नंबर थर्ड के अंदर क्या है, which are prism among the following. ये हमारे पास फोर फिगर्स गिवन है, इनमें से हमने ये बताना है कि प्रिज्म कौन सा है और कौन सा हमारा प्रिज्म नहीं है। ठीक है, तो सबसे पहले हमें प्रिज्म के बारे में पता होना चाहिए कि प्रिज्म होता क्या है। यहाँ पे जस्ट पीछे चलते हैं, हम देखते हैं। We say that a prism is a polyhedron whose base and tops are congruent polygon. Congruent का मतलब जिसका बेस और टॉप फेस सेम हो, बिल्कुल एक जैसे फिगर हो, मतलब एक रेगुलर कॉन्ग्रुएंट पॉलीगन से बनके बना हुआ हो, उसको हम क्या कहते हैं, प्रिज्म। देखो कैसे, अब यहाँ पे देखो बेस, ये जो हमारे फिगर्स हैं इसका बेस देखो क्या है हमारा, एक रेक्टेंगल। ऊपर की तरफ आएंगे, ऊपर आके भी हमारा क्या है बेस, मतलब टॉप फेस क्या है इसका, रेक्टेंगल ही है, मतलब जैसा बेस से है वैसा ही ऊपर है, मतलब एक रेगुलर फिगर हो गया हमारा। तो इसको क्या कह देंगे, प्रिज्म।
दूसरा इसमें आ जाओ, इसके अंदर देखो बेस जो है वो कैसा है, ट्रायंगल। ऊपर आए, ऊपर भी क्या है हमारा ट्रायंगल, तो नीचे भी ट्रायंगल ऊपर भी ट्रायंगल, टॉप फेस और बॉटम फेस क्या है, बिल्कुल सेम है, तो इसको क्या कह देंगे हम, प्रिज्म बोल देंगे, ठीक है। नेक्स्ट जो वर्ड आता है हमारा पिरामिड आता है। पिरामिड के अंदर क्या होता है, नीचे कोई भी शेप हो, ऊपर आके क्या आ जाए, एक सिंगल पॉइंट पे सारे के सारी जो एजेस हैं वो एक पॉइंट पे आके मिल जाए, तो उसको क्या कहते हैं हम, पिरामिड बोलते हैं। ये भी है हमारा, देखो यहाँ पे कुछ भी शेप है, नीचे ट्रायंगुलर है, ऊपर आके इसके तीनों पॉइंट्स आके एक सिंगल पॉइंट पे मीट कर रहे हैं, तो ये भी क्या कहलाएगा हमारा पिरामिड। आई होप आपको पिरामिड और प्रिज्म के अंदर अच्छे से डिफरेंस क्लियर हो गया है। जिसका टॉप फेस और बॉटम फेस सेम हो, सेम जैसा फिगर हो, सेम अपना कोई भी शेप हो, तो वो कहलाएगा हमारा प्रिज्म। और ऊपर आके अगर हमारी एक पॉइंट पे आके पॉइंट्स मिल जाते हैं, सारी एजेस आके एक सिंगल पॉइंट पे ख़त्म होते हैं, तो उसको हम बोलेंगे पिरामिड। तो आई होप आपको प्रिज्म और पिरामिड में डिफरेंस पता चल गया है। अब आप बिल्कुल इजीली बता सकते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड के अंदर कि प्रिज्म कौन सा और पिरामिड कौन सा है। अब चलो हमने तो प्रिज्म बताना है, प्रिज्म कौन सा है। अब यहाँ पे देखते हैं क्वेश्चन नंबर इसके सेकंड पार्ट के अंदर, यहाँ पे भी क्या है हमारा हेक्सागोनल शेप है, दूसरी साइड भी क्या होगा, एक पेंसिल जो है, पेंसिल की दूसरी साइड भी क्या होती है, वही शेप होती है हेक्सागोनल, तो ये क्या कहलाएगा हमारा प्रिज्म कहलाएगा, ठीक है। फोर्थ पार्ट के अंदर देखो नीचे क्या है हमारा, एक क्यूबॉइड है या क्यूब है, उसका जो टॉप फेस होगा वही हमारा क्या होगा, इसके नीचे से फेस भी होगा। ऊपर अगर स्क्वायर है तो नीचे भी स्क्वायर होगा, तभी वो हमारा क्या होगा, एक बॉक्स होगा या प्रिज्म हो, वो होगा क्या नाम है, क्यूब या क्यूबॉइड। तो ये दोनों क्या कहलाएंगे हमारे, प्रिज्म कहलाएंगे। इस वाले फिगर में देखो ऊपर जाके क्या होगा, एक सिंगल पॉइंट आ गया, बिल्कुल यहाँ पे नेल बन गई हमारी, एक बिल्कुल कोन आ गई, तो इसको क्या कहेंगे, पिरामिड। ये भी क्या है, ऊपर जाके एक सिंगल पॉइंट पे मीट कर रहा है सारी एजेस, तो ये भी क्या कहलाएगा हमारा पिरामिड। तो ये दो पिरामिड हो गए हमारे, ये दोनों की फिगर क्या हो गया हमारी प्रिज्म। आई होप आपको प्रिज्म और पिरामिड में अच्छे से डिफरेंस क्लियर हो गया होगा। ये थे हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री। नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे अपना question number four, five, six. I hope आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। कोई डाउट अगर आपको लगता है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, अदरवाइज इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। Thank you students for your love and support. Thanks.